दोस्तों, INDIAN ARMY की बैटलफील्ड की ताकत से तो हम सब वाकिफ़ हैं और हमें पता है कि किस तरीके से, किस बेहतरीन तरीके से INDIAN ARMY अपनी चीज़ों को एग्जीक्यूट करती है, अपने प्लान्स को एग्जीक्यूट करती है। अब उसी तरीके से उन्होंने एक और चीज़ में अपना मतलब नया तो स्टार्ट नहीं किया है, लेकिन वही जो कहावत है ना, किसी हर बार ज़रूरी नहीं है कि आपको नया काम करना है, कई बार आपको पुराने काम को नए तरीके से करने में भी सफलता मिल जाती है। तो उसी तरीके से INDIAN ARMY ने अपनी एक नई यूनिट स्टार्ट की है। 280 लोगों की ये यूनिट है। इस यूनिट को कहा जा रहा है signal technology evaluation and adaptation group. 280 man power जैसे मैंने आपको बताया, इनका जो मेन पर्सपेक्टिव है, मेन इनका ऑब्जेक्टिव है, उसके बारे में इस वीडियो में हम पूरी तरीके से डिस्कस करने वाले हैं। क्या होने वाला है चीज़ें, मतलब कौन उसको हेड करेगा, कहाँ पे ये इस्टेब्लिश हुई है, वीडियो को आखिरी तक देखिए, इस बारे में आपको पूरा सब कुछ पता चलने वाला है। इंटरेस्टिंग वीडियो होने वाला है दोस्तों। चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए। वीडियो को इंट्रो के बाद स्टार्ट करते हैं। देखिए दोस्तों, ये जो यूनिट स्टार्ट की गई है, इसको जो हेड करेंगे वो ARMY के कोई कर्नल ऑफिसर के रैंक के एक पर्सनल इसको हेड करने वाले हैं। अभी ये क्या है कि इनकी एक सिग्नल ट्रूप है, सिग्नल यूनिट है, उनमें से 280 मैन पावर इकट्ठा करके एक नई टीम बनाई गई है, जिसका मेन काम होगा, जिसका मेन जो फोकस होगा वो टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट की तरफ research और इवेल्युएशन के लिए होगा। कम्युनिकेशन का जो infrastructure है आपको उसको इम्प्रूव करना है, जैसे कि नई नई technology जो futuristic technologies हैं, जैसे कि 6G हो गई आपकी, artificial intelligence हो गई, machine learning हो गई, इन सब चीज़ों पे काम करने के लिए इस यूनिट को तैयार किया जा रहा है। आप देख रहे हैं कि अब बाकी जितने भी अलग अलग कंट्रीज़ की जो डिफेंस है वो सब इन सब चीज़ों पे काम कर रही है। वो वहाँ पे आपको जो IT sector है, वहाँ पे जो आपको machine learning, artificial intelligence है, वहाँ का सपोर्ट बहुत ज़रूरी हो गया, क्योंकि आपको पता है कि अब ये जो सेंचुरी आ गई है, ये जो डिकेड आ गया है, ये पूरी तरीके से आपको गन से नहीं लड़ना है, यहाँ पे आपको दिमाग से लड़ना है। और आपको artificial intelligence, यो जो ह्यूमन पावर है ना, उससे भी एक ऊपर की पावर पे अब लोग काम करना चालू कर चुके हैं, जिसको एआई और एमएल बोल रहे हैं, machine learning और artificial intelligence. यहाँ पे जिसका हाथ मजबूत हो गया ना, वो मतलब एक अपर हैंड मिल जाता है उसको, वो एक अच्छी पोजीशन पे आ जाता है। तो उसी की तैयारी INDIAN ARMY ने भी कर ली है, बहुत ही बेहतरीन तरीके से इस पे काम चल रहा है ज़ोरों शोरों से। अभी तो जो इनिशियल स्टेजेस है, जो अभी इन्फॉर्मेशन आई है उस हिसाब से 280 लोगों की एक यूनिट तैयार की गई है और उसका मेन फोकस, जैसे कि हमने बात किया है, वायरलेस और वायर्ड दोनों सिस्टम पे ये लोग काम करेंगे। ऐसा नहीं है कि जी वायरलेस technology पे ही, दोनों पे research और इवेल्युएशन करेंगे भाई, उसमें कुछ नया भी इनोवेशन भी किया जा सक किया जा सकता है और साथ ही साथ जो पहले से जो सिस्टम चले आ रहे हैं उन पे research करके और उनको कैसे बेहतर बनाया जा सकता है उस पर भी इनकी निगाह बनी रहेगी। अब इसी में दोस्तों साथ ही साथ mobile communication, electronic exchanges, software defined radios, electronic warfare system और इन सब बहुत सारी चीज़ों के बारे में ये लोग research और इवेल्युएशन करेंगे, ठीक है। और दोस्तों ये पूरी तरीके से माना जा रहा है कि पूरी तरीके से ये INDIAN ARMY के लिए Game Changer साबित होगा। और INDIAN ARMY मतलब देखो, INDIAN ARMY को अब सिर्फ ये नहीं कह सकते कि वो ARMY के लिए है, वो डिफेंस के रूप में आप उसको एक तरीके से मानिए, वहाँ पे वो सक्सेसफुल होगा और भी जगहों पे वो सारी चीज़ें इम्प्लीमेंट की जाएंगी। आईसीटी सॉल्यूशंस के लिए हमको मतलब पूरी तरीके से काम करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गया है, ये सबके दिमाग में आ चुका है। दोस्तों आत्मनिर्भर भारत की जो एक राह है उस पर ये बहुत ही एक बेहतरीन कदम साबित होगा और जैसे जैसे इसमें एडवांसमेंट आएंगे उनकी भी इंफॉर्मेशन आती रहेगी और हम इस इस चैनल पे उसके बारे में डिस्कस करते रहेंगे। तो इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। और भी आप क्या जानना चाहते हैं इसके बारे में, इसके रिगार्डिंग आपके कुछ डाउट्स होंगे तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में बात कर सकते हैं, बहुत ही अच्छा लगेगा मुझे उसका जवाब देने में। और, और कौन-कौन से वीडियोस आप देखना चाहते हैं हमारी तरफ से इस चैनल पे, उसको भी आप हमें कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। तो दोस्तों मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद।